कार्ल गुस्ताव यूंग, साइकलोजी में एक महान हस्ती, उन्होंने हुमन साइकी को समझने के तरीके पर एक अमिट छाप छोड़ी। यूंग ने कहा, होलनेस अपने होने के एक हिस्से को काट कर हासिल नहीं की जाती है, बलकि शैड़ो के इंटिग्रेशन से होती है। सभी पहलूओं को अपनाना कितना महत्रपूर्ण है। आंचोएं प्राचीन ग्रीक सूक्ति नो धाय सेल्फ, आत्म जागरूकता और व्यक्तिगत विकास की आधारशिला है। आत्म चिंतन हमें अपने विचारों और भावनाओं की जांच करने की अनुमति देता है। आत्म परीक्षा की यह प्रक्रिया चुनौति पूर्ण हो सकती है। यह हमें अपनी परच्छाईयों का सामना करने की आवश्यक्ता है। इन अंधेरे कोनों में हम विकास की सबसे बड़ी क्षमता पाते हैं। आज की भाग दोड़ भरी जिंदगी में हमारा मन अकसर विचारों और चिंताओं में डूबा रहता है। यहीं पर माइंडफुलनेस आती है। बिना किसी फैसले के अपना ध्यान वर्तमान क्षण पर लाने का अभ्यास। माइंडफुलनेस का अभ्यास करके हम अपने जीवन में अधिक उपस्थित होना सीखते है। इस बड़ी हुई जागरुकता का हमारे सवस्वमन्द और आजनाइससंद सुनिसंट से न ठेयश। जिपर पी सिंगरपार और नुक्षिन्याम गहरा प्रभाव पड़ सकता है। तनाव कम हो सकता है और जीवन की कुनवत्ता में व्रिद्ध हो सकती है। आथेंटिसिटी हमारे कारियों, शब्दों और मूल्यों को हमारे वास्तविक्स्व के साथ संरेखित करने के बारे में है। इसमें उन मुक्षोटों की पहचान करना और उन्हें उतारना शामिल है। जिन्हें हम दूसरों को खुश करने या सामाजिक मांदंडों के अनुरूप बनाने के लिए पहनते है। प्रामानिक्ता की और ये यात्रा हमेशा आसान नहीं होती। हाँ, कमजोर होने और खुद के प्रति सच्चे जीवन जीने के लिए साहस की आवश्यक्ता होती। प्रामानिक्ता का पुरसकार अतुल्निय है। अधिक आत्मस्विकृति और गहरा संबंद। अपने जीवन की कलपना अपने निजी बगीचे के रूप में करे। सीमाएं आपके बगीचे की रक्षा करती है। दूसरों को आपके प्रिये चीजों को रौंदने से रोकती है। सीमाएं निर्धारित करना हमारी अपनी आवश्यक्ताओं का सम्मान करने के बारे में है। स्पष्ट सीमाएं हमारी अपेक्षाओं को दूसरों तक पहुँचाती है हम अपने लिये एक जगह मातिया पने बनाते जहां हम फल फूल सकते हैं जुनून वह भीतर की जलती हुई आग जो हमारे उत्साह को प्रज्वलित करती है अपने जुनून की पहचान करना और उनका पीछा करना आवश्यक है जब हम उन गतिविधियों में सनलगन होते हैं तो हम उर्जा और आनंद के स्रोत में प्रवेश करते हैं हम प्रवाह की स्थिति में प्रवेश करते हैं जहां समय स्थिरपरतीद पास समस्थिरपरतीद एंश्टीटीपास ही खास मिमास है। उन कत्यूनेगी कना उन गतिविधियों को अपनाएं जो आपको खुशी देती हैं। पीए किये, अपने जुनून के लिए समय निकाले और उन्हें अपने जीवन को स्मृद्ध करने दें मनुष्य सामाजिक प्राणी है जो जुडाव और अपने पन के लिए तार-तार होता है स्वास्थ्य संबंधों को आपसी सम्मान, विश्वास, खुले संचार और समर्थन की विशेष्टा होती है वे हमें अपने पन, सुरक्षा और प्यार की भावना प्रदान करते हैं हमारे भावनात्मक और मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं स्वस्थ संबंधों को विकसित करने के लिए प्रयास और इरादे की आवश्यक्ता होती है याद रखें हमारे रिष्टों की गुणवत्ता उन में हमारे द्वारा किये गए प्रयास का प्रतिबिंब है मानव मन एक उलेखनीय साधन है जो असीम विकास और विस्तार करने में सक्षम है निरंतर सीखना हमारे दिमाग को तेज और हमारी जिग्यासा को जीवित रखने के लिए आवश्यक है सीखना कक्षा की चार दीवारी तक सीमित नहीं है ये एक आजीवन यात्रा है जो अंगिनत रूप ले सकती है हमारे भौतिक शरीर वे पात्र हैं जो हमें जीवन के माध्यम से ले जाते हैं शारीरिक स्वास्थे के लिए पौश्टिक भोजन प्रदान करना नियमित शारीरिक गतिविधी में शामिल होना गुणवत्ता पूर्ण नींद को प्राथमिकता देना ये प्रथाएं आपस में जुड़ी हुई है प्रत्येक हमारे समग्र स्वास्थे में महत्व पूर्ण भूमिका निभाती है आए है अपने शारीरिक स्वास्थे का ध्यान रखना आत्म सम्मान का कार्य है कांग्य है जिस प्रकार हम अपने शारीरिक स्वास्थे की देखभाल करते हैं उसी प्रकार अपने मानसिक स्वास्थे को प्राथमिकता देना भी महत्वपूर्ण है तनाव का प्रबंधन करना, भावनाओं को संसाधित करना और पेशेवर सहायता लेना शामिल है मानसिक स्वास्थे पेशेवर से संपर्क करे जीवन के ताने बाने में अधिक की खोज में फंसना आसान है हलांकि कृतजिता हमें आमंत्रित करती है कि हमारे पास क्या है जीवन में छोटी-छोटी चीजों की सराहना करे सर्द सुबह में चाय प्रियजनों की हसी कृतजिता के लाब गहन है जीवन की कलपना विभिन्न पहलूओं, काम, रिष्टे, व्यक्तिगत गति विधियां, स्वास्थे और आराम के बीच एक नाजुक नृत्य के रूप में करे संतुलन प्राप्त करना इन विभिन्न तत्वों के बीच सामनजस्य स्थापित करने के बारे में है यह सुनिश्चित करते हुए कि कोई भी एक पहलू दूसरों पर हावी ना हो संतुलिज जीवन बनाना समायोजन और पुनर मूल्यांकन की एक सतत प्रक्रिया है यह हमारी अपनी आवश्यक्ताओं और सीमाओं का सम्मान करने के बारे में है साथ ही जान बूज कर और उद्देश्य के साथ अपने लक्षियों और जुनून का पीछा करना है जीवन एक प्रत्याशित यात्रा है जो चुनौतियों और अवसरों दोनों से भरी हुई है साहस डर का अभाव नहीं है बलकि इसके बावजूत कार्य करने की इच्छा है साहस आंत्रिक शक्ती है जो हमें अपने आराम क्षेत्र से बाहर निकलने नए अनुभवों को अपनाने अपने और अपने विश्वासों के लिए खड़े होने और प्रतिकूल परिस्थितियों में द्रुड़ाओं रहने की अनुमती देती है हर बार जब हम अपने डर का सामना करते हैं और साहस के साथ कार्य करना चुनते हैं तो हम अपनी आंतरिक लचीलापन का निर्मान करते हैं और उद्देश्य और अर्थ से भरा जीवन बनाते हैं उद्देश्य की खोज एक मौलिक मानविय खोज है यह इस बारे में है कि हमारे जीवन को हमारे रोजमर्रा के अनुभवों से परे अर्थ, दिशा और पूर्णता की भावना क्या देती है अपने उद्देश्य को खोजना एक भव्य पूर्व निर्धारित रास्ते पर ठोकर खाने के बारे में नहीं है बलकि यह उजागर करने के बारे में है कि वास्तव में हमारे मूल्यों, जुनून और आकांक्शाओं के साथ क्या प्रतिध्वनित होता है याद रखें, हमारा उद्देश्य हमारे पूरे जीवन में विकसित और परिवर्थित हो सकता है और यह बिलकुल ठीक है इंटेग्रिटीव हनीव है जिस पर हम अर्थ और उद्देश्य से भरपूर जीवन का निर्माण करते हैं यह हमारे कारियों को हमारे मूल्यों के साथ संरेखित करने, दूसरों के साथ अपने व्यभार में इमानदार और पारदर्शी होने और ऐसे तरीके से जीने के बारे में है जो हमारे गहनतम विश्वासों के अनुरूप हो अखंडता के साथ जीना हमेशा आसान नहीं होता है इसके लिए हमें कठिन चुनाव करने की आवश्यक्ता होती है अपनी सच्चाई बोलने की भी जब हमारी आवाज कांपती हो और अपने कारियों के लिए खुद को जवाब दे ठहराना होता है करुणा दूसरों के दुख को समझने और उसमें साज़ा करने की क्षमता उपचार और संबंध के लिए एक शक्ति-शाली शक्ति है यह ना केवल दूसरों के लिए बलकि खुद के लिए भी दया, सहानुभूती और समझ का विस्तार करने के बारे में करुणा पैदा करने में माइंडफुलनेस का अभ्यास करना, हमारे निर्णयों को चुनौती देना और हमारी साज़ा मानवता को पहचानना शामिल है जब हम करुणा के साथ नेत्रित्व करते हैं, तो हम दया का एक लहर प्रभाव पैदा करते हैं, जो खुद से कहीं आगे तक फैलता है जीवन एक अप्रत्याशित यात्रा है और चुनौती आहों मानविय अनुभव का एक अनिवार्य हिस्सा है लचीलापन वह आंत्रिक शक्ती है जो हमें प्रतिकूल परिस्थितियों से उबरने, कठिन भावनाओं को नैविगेट करने और चुनौती पूर्ण अनुभवों से मजबूत और समझदार बनने की अनुमती देती है लचीलापन के निर्माण में एक सकारत्मक मान सकता विकसित करना, हमारे समर्थन प्रणालियों का पोशन करना, आत्म देखभाल का अभ्यास करना और विकास के अवसरों के रूप में चुनौतियों को फिर से परिभाशित करना शामिल है यह पहचानने के बारे में है कि असफलताएं असफलताएं नहीं है, वलकि सीखने और विकास के अवसर है रचनात्मक्ता केवल कलाकारों, संगीतकारों, या लेखकों तक ही सीमित नहीं है यह एक सहज मानुवीय क्षमता है जो हम में से प्रत्येक के भीतर रहती है ये लीक से हट कर सोचने, नए विचारों को उत्पन करने, समस्याओं का अभिनव समाधान खोजने की क्षमता है प्रचना अत्मक गतिविधियों के लिए समय निकालना और प्रयोग को अपनाना शामिल है आज की भाग दोड़ भरी जिन्दगी में सूचनाओं और मांगों से अभिभूत होना आसान है सरलीकरण का मतलब है कि हमारे लिए क्या माईने रखता है ये कई रूप ले सकता है घरों को अव्यवस्थित करना, कारिक्रम को सूव्यवस्थित करना और सीमाए निर्धारित करना ये हमारे मूल्यों के साथ सनरेखित जीवन है मनुष्य के रूप में हम स्वाभाविक रूप से प्राकृतिक दुनिया से जुड़े हुए है मूड में सुधार हो या बस एक पेड़ के नीचे बैठना हो, खुद को प्रकृति में विसर्जित करने से तनाव कम होता है, मूड में सुधार होता है रचनात्मक्ता को बढ़ावा मिलता है और हमारे समग्र स्वास्थ्य की भावना बढ़ती है प्राकृतिक दुनिया से जुड़ने के लिए समय निकालें और इसके अंगिनत लाभों का अनुभव करें दूसरों की सेवा करना, जरूरत मंदों की मदद के लिए हाथ बढ़ाना, हमारे जीवन में उप्देश, संबंध और पूर्णता की भावना पैदा करने का एक शक्तिशाली तरीका है सेवा के कार्य अंगिनत रूप ले सकते हैं हमारे समय की स्वेच्छा से सेवा करना, उन कारणों के लिए दान करना, जिनकी हम परवाह करते हैं बस जरूरत मंद किसी व्यक्ति को सुनने के लिए कान देना दूसरों के जीवन में बदलाव लाने के अवसर को अपनाएं और उस गहन आनंद और पूर्णता का अनुभव करें जो खुद से बड़ी किसी चीज की सेवा करने से आती है जैसा कि हमने इस पूरे वीडियो में देखा है पूर्णता की यात्रा एक गहन व्यक्तिकत और सतत प्रक्रिया है आत्म प्रतिबिम्ब, प्लाइन कॉंशिंस, प्रामानिक्ता, जुनून का पीछा करना और स्वस्थ संबंधों का पोशन करना इन युक्तियों को आज ही लागू करना शुरू करें अधिक पूर्ण और सार्थक जीवन जीने के तरीके के लिए सब्सक्राइब करें